जो काम मेरा दस मिनट में हो जाता था उस चक, इनके चक्कर में मेरा काम, एक तो मेरे को जाने में दो घंटे का परेशानी हो रही, दूसरा मेरा ट्रांसपोर्ट का काम है मेन, तो मेरा ट्रांसपोर्ट अंदर का अंदर रह गया, बाहर का बाहर, तो मेरे तो कस्टमर फ़ोन कर करके परेशान कर रहे हैं।
कंक्रीट की दीवार खड़ी की है। लोग देखिए किस तरीके से अपनी जो आ, काम करने का स्थान है, फैक्ट्रियां हैं, कंपनियां हैं, वहां पर जाने के लिए पैदल ही यहाँ से गुजर रहे हैं। दोपहिया वाहन भी यहाँ से नहीं गुजर पा रहे हैं। गाड़ियों को तो आना जाना बेहद मुश्किल हो गया है, क्योंकि लोग काफ़ी परेशान चल रहे हैं। लोगों से ही जानने का प्रयास करते हैं कि आखिर ये कहाँ से आए हैं, आप कहाँ से आए हैं, किस तरीके से जा रहे हैं?
हम बहादुरगढ़ से आ रहे हैं अब ड्यूटी करने के लिए, अपनी मुंडका में हमारा ऑफिस है तो वहाँ पे जा रहे हैं। और जो हम सफ़र यहाँ से 10 से 15 मिनट में रोज़ाना करते थे, इसमें हमें आने जाने में कम से कम डेढ़ से दो घंटा लग रहा है और मेट्रो से भी बहुत परेशानी हो रही है, काफ़ी भीड़ मिल रही है उसमें हमें।
पहले गाड़ी के जरिए जाते थे?
हाँ बिल्कुल, पर्सनल गाड़ी हम यूज़ करते थे। अभी आप ये देख रहे हैं बैरिकेड लगे हुए यहाँ पे भी जो है, तो इसका अभी अभी जो है Tikri Border से तक इनकी जो है ट्रांसपोर्ट स्टार्ट है, तो वहाँ से अभी बस पकड़ के फिर आगे का सफ़र करेंगे।
पैदल कहाँ पैदल कहाँ तक? करीब एक किलोमीटर तक पैदल चलना पड़ेगा पहले वाहनों
जी, मेरा नाम पूजा यादव है, सेक्टर नाइन में रहती हूँ। मेरा काम मुंडका ऑफिस, मुंडका मेरा ऑफिस है, तो मुझे डेली जैसे अप डाउन करना पड़ता है। जो काम मेरा दस मिनट में हो जाता था उस चक, इनके चक्कर में मेरा काम, एक तो मेरे को जाने में दो घंटे का परेशानी हो रही, दूसरा मेरा ट्रांसपोर्ट का काम है मेन, तो मेरा ट्रांसपोर्ट अंदर का अंदर रह गया, बाहर का बाहर, तो मेरे तो कस्टमर फ़ोन कर करके परेशान कर रहे हैं। पिछले साल जब हुआ था उसमें भी मेरे को मतलब एक साल पीछे चली गई थी, अब की बार सेम वही मेरे को मतलब टेंशन अभी से हो रही है।
अभी तो किसान पहुंचे ही नहीं है, पहले ही रास्ते।
हाँ, तो ये ये चीज़ है कि हम तो ये चाहेंगे कि भाई वन वे तो कर दो कि भाई एक एक व्हीकल निकल जाए तो हमारा माल भी निकल जाए, हम एटलीस्ट गाड़ी से यहाँ तक ले लें, फिर आगे हम ट्रांसपोर्ट पे करवा दें। ये मेरे को तो वही है ना, हमें मतलब बहुत लॉस हो रहा है उस चीज़ में मेन तो कि माल नहीं निकलेगा, कस्टमर फ़ोन कर करके परेशान कर रहे हैं, अब उनको क्या एक्सक्यूज़ दे। अब ऐसे हम तो चाहेंगे कि एक रोड एक व्हीकल निकालने का करें या फिर जल्दी से जल्दी इनका समाधान करें जो भी है।
गाड़ियां निकलवाने की बात कर रहे हैं या तो इमरजेंसी व्हीकल्स तक बंद पड़े हैं।
हाँ, मैं वही तो देखो एक चीज़ है कि अगर कोई पेशेंट है तो उसको बहुत ही नेसेसरी है जाना पेशेंट का, और किसी की मैरिज है, अब उनको थोड़ी ना पता था किसान आएंगे। ये चीज़ है कि भाई एक व्हीकल का तो निकलना जरूरी है ना कि भाई किसी की शादी अगर ऐसे दिल्ली से अगर बहादुरगढ़ में कर रहा है तो दूल्हा बेचारा कहाँ से आएगा। अब इस तरीके से, और हम जैसे ऑफिस जाना है, हम लोग मतलब ये है कि हम नहीं जाएंगे तो हमारा स्टाफ तो काम ही नहीं करेगा। ये भी चीज़ है।
लोग काफ़ी परेशान चल रहे हैं क्योंकि राजधानी दिल्ली को जाने वाली मुख्य सड़क जो है नेशनल हाईवे नंबर नाइन पूरी तरह से बंद है। रोजाना हजारों वाहनों का आवागमन यहाँ से होता था, अब वो पूरी तरह से बंद हो चुका है। करीब एक किलोमीटर का दायरा जो है वो पूरी तरह से पुलिस ने सुरक्षा की दृष्टि से बंद कर दिया है। बहादुरगढ़ के सेक्टर नौ पर हरियाणा पुलिस ने कंक्रीट की दीवार बनाई है, लोहे के तार यहाँ पर लगाए हैं कटीले। वहीं Tikri Border पर दिल्ली पुलिस की तरफ से भी पूरी तरह से सड़क को जाम करने का काम किया गया है। हालांकि फिलहाल बहादुरगढ़ के सेक्टर नौ की बात की जाए या फिर Tikri Border की बात की जाए तो सुरक्षा की दृष्टि से बेहद शांतिपूर्ण यहाँ पर माहौल है, क्योंकि किसान अभी तक यहाँ नहीं पहुंचे हैं। आज तीसरे दौर की बातचीत होनी है किसानों और केंद्रीय नेताओं के बीच में, तो ऐसे में देखना होगा कि क्या समाधान निकल पाता है, क्या किसान वापस घरों की तरफ जाते हैं या फिर दिल्ली हरियाणा के पंजाब के जो बॉर्डर हैं वहीं पर वो किसान बैठे रहते हैं। News 18 Pradeep Dhankhar, Tikri Border.